दोस्तों, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल नोटबोर्ड में स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ Business Studies का जो Sample Paper है Board Exam 2023 और 24 के लिए वो देखने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों, इसकी जो Marking Scheme है वो भी मैं आपको वीडियो में दिखाने वाला हूँ, तो ज़रूर एंड तक बने रहिए। ठीक है दोस्तों, तो आपका जो प्री Board Exam होगा और या फिर Board Exam होगा, दोनों का जो पेपर का पैटर्न है इसी तरीके का होने वाला है। तो इसलिए ये जो Sample Paper आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ज़रूर वीडियो, वीडियो को दोस्तों एंड तक देखिएगा, ठीक है, और इसकी practice कीजिएगा। तो 80 नंबर का आपका बिजनेस का पेपर होता है, Business Studies का, 3 घंटे आपको पूरा टाइम मिलता है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, पेपर का पैटर्न कैसा होने वाला है। तो ये जो पेपर आपको यहाँ पे दिया गया है Sample Paper, उसमें दोस्तों टोटल 34 क्वेश्चन है। ठीक है, जो तीन तीन नंबर के क्वेश्चन है उसका आंसर आपको 50 से 75 वर्ड्स, 50 टू 75 वर्ड्स में देना है। जो चार चार नंबर के हैं उनका आपको 150 वर्ड्स में, 150 वर्ड्स में देना है। जो छः छः नंबर के हैं उनका आपको 200 वर्ड्स में आंसर देना है। ठीक है, पॉइंट टू पॉइंट आपको बात करनी है, जो आपसे पूछा है क्वेश्चन में वही आपको बताना है और सारे पार्ट्स को जो आपको अटैम्प्ट करना है। अब जैसे दोस्तों पहला क्वेश्चन है, एमसीक्यू है, 1 नंबर का है, तो उसका आपको 4 में से सही ऑप्शन बताना है। फिर दूसरा जो है दोस्तों वो भी एमसीक्यू है, तीसरा एमसीक्यू हो गया, फोर्थ भी एमसीक्यू है, फिफ्थ, सिक्स्थ वाला दोस्तों ये भी एमसीक्यू है, चित्र को देख के आपको बताना है। सेवेंथ, फिर एट्थ है दोस्तों, ये आपको पढ़ना है, फिर एमसीक्यू बताना है क्या होगा सही। नाइन्थ भी एमसीक्यू है, टेंथ है दोस्तों एसर्शन रीजन वाला क्वेश्चन, फिर इलेवेंथ एमसीक्यू है, ट्वेल्थ वाला भी एमसीक्यू क्वेश्चन है, थर्टीन्थ आपको दोस्तों स्टेटमेंट दी है, फिर सही ऑप्शन आपको बताना है। फोर्टीन जो है वो भी 1 नंबर का है, फिफ्टींथ 1 नंबर का है, सिक्सटीन्थ में दोस्तों स्टेटमेंट दे रखी है, सेवनटीन्थ एमसीक्यू है, एटीन्थ में आपको मैच करना है, फिर सही जो ऑप्शन है क्या होगा वो आपको बताना है। नाइनटीन्थ भी एमसीक्यू है दोस्तों, फिर जो ट्वेंटी कॉल क्वेश्चन है वो भी एमसीक्यू है, यानी 20 जो क्वेश्चन है आपके पेपर में एक एक नंबर के आने वाले हैं। अब जैसे 21वां क्वेश्चन है दोस्तों 3 नंबर का है, 22वें में आपके पास चॉइस है, ठीक है, दोनों में से आपको एक पार्ट करना है और ये भी तीन तीन नंबर का है। 23वां क्वेश्चन भी दोस्तों 3 नंबर का ही है, 24वां भी 3 नंबर का और आपके पास चॉइस भी दे रखी है, ठीक है, यानी कि तीन तीन नंबर के आपके पास 4 क्वेश्चन आने वाले हैं। 25वां दोस्तों 4 नंबर का, इसमें चॉइस दे रखी है। 26वां क्वेश्चन भी 4 नंबर का, इसमें भी चॉइस दे रखी है आपके पास। 27वां 4 नंबर का, इसमें कोई चॉइस नहीं है। फिर 28 वाला क्वेश्चन है, उसमें भी चॉइस नहीं है। 29 दोस्तों 4 नंबर का है, उसमें भी चॉइस नहीं है। क्वेश्चन 30 है 4 नंबर का, इसमें भी चॉइस नहीं है, यानी 6 क्वेश्चन जो है आपके 4-4 नंबर के होने वाले हैं। 31 जो है दोस्तों वो 6 नंबर का है, इसमें चॉइस है आपके पास, ठीक है, तीन प्लस तीन छः नंबर का, ठीक है, क्योंकि दो दो पार्ट्स है इसमें। 32 भी दोस्तों 6 नंबर का है, इसमें भी आपके पास चॉइस है। 33 में दोस्तों ये भी 6 नंबर का क्वेश्चन है।
फिर थर्टी फोर है दोस्तों लास्ट क्वेश्चन, वो भी छः नंबर का है। यानी छः छः नंबर के दोस्तों आपके पास टोटल जो है चार क्वेश्चन है, ठीक है। चार चार नंबर के आपके पास छः क्वेश्चन है, तीन तीन नंबर के आपके पास चार क्वेश्चन है और बाकी जो क्वेश्चन बचे वो एक एक नंबर के एमसीक्यू है, बीस क्वेश्चन। तो ये आपका इस तरीके का पेपर का पैटर्न होने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ आपने ये जो Sample paper है अच्छे से देख लिया होगा, ठीक है। अब जो इसके आंसर है, आपको किस तरीके से आंसर लिखना है, ठीक है, और ये जो एमसीक्यू थे इनके सही ऑप्शन क्या है, तो इसकी जो Marking Scheme है ऑफिशियल, तो चलिए मैं आपको इसकी जो ऑफिशियल Marking Scheme है बिजनेस के पेपर की वो दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अभी जो आपने बिजनेस का पेपर देखा क्लास ट्वेल्थ का, उसी की ऑफिशियल ये Marking Scheme है। तो आंसर आप एक एक करके देख लीजिए। फर्स्ट का आंसर डी है, सेकंड का ऑप्शन नंबर डी, थर्ड का बी है, फोर्थ का सी, फिफ्थ का ए, सिक्स्थ का ए, सेवेंथ का बी, फिर एट्थ का सी है, नाइन्थ का सी है, टेंथ का बी है, इलेवेंथ का डी है, ट्वेल्थ का डी, थर्टीन्थ का बी, फोर्टीन्थ का ए, फिफ्टींथ का सी, सिक्सटीन्थ का बी, सेवनटीन्थ का डी, एटीन्थ का ए है, नाइनटीन्थ का सी है और ट्वेंटी का बी है। तो ये तो बीस एमसीक्यू थे जो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। इसी में असर्शन रीजन वाले भी थे, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन भी थे और नॉर्मल एमसीक्यू भी थे। अब ट्वेंटी वन जो है दोस्तों तीन नंबर का था, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं आपको तीन पॉइंट्स लिखने थे। यहाँ पे जो थर्ड कॉलम है उसमें आप ज़रूर पढ़ लीजिए, इंपॉर्टेंट चीज़ें उसमें लिखी हुई हैं, जैसे half mark each for identification and half mark each for stating three identified points, ठीक है। अगर आपने पॉइंट्स आइडेंटिफाई कर लिए हैं, थोड़ा थोड़ा लिखा है, तो आपको आधे आधे नंबर मिलेंगे, यानी डेढ़ नंबर मिलेंगे। लेकिन अगर आप उनको अच्छी तरीके से स्टेट करके लिखते हैं तीन पॉइंट्स को, तो आपको जो है पूरे तीन नंबर मिल जाएंगे। फिर ट्वेंटी टू में इतने सारे आपके पॉइंट्स दे रखे हैं, आपको कोई तीन करना है, ठीक है। चॉइस भी थी इसमें, तो उसके भी यहाँ पे आंसर दे रखे हैं। फिर ट्वेंटी थ्री है दोस्तों, वो भी तीन नंबर का था। यहाँ पे अच्छी तरीके से समझा रखा है किस तरीके से आपकी मार्किंग है। फिर आता है दोस्तों ट्वेंटी फोर वाला जो है, वो भी चार तीन नंबर का है दोस्तों, ठीक है। इसमें आपके पास चॉइस थी। फिर आता है ट्वेंटी फाइव, ये चार नंबर का था दोस्तों ये, ठीक है, इसमें भी आपके पास चॉइस थी। फिर ट्वेंटी सिक्स है, इसमें भी आपके पास चॉइस थी, ये भी चार चार नंबर के क्वेश्चन है, ठीक है। आपको यहाँ पे आंसर पढ़ के आप समझ सकते हैं किस तरीके से आपको पॉइंट वाइज आंसर लिखना है। पहले पॉइंट लिखना है, फिर उसको अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करना है, तब आपको पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है। यहाँ इतने सारे पॉइंट्स लिखे, लेकिन आपको सारे नहीं लिखने। चार नंबर का है तो चार पॉइंट्स अच्छे से आपको समझाने हैं, तीन का है तो आपको मिनिमम तीन पॉइंट समझाने पड़ेंगे इस तरीके से। ट्वेंटी सेवन दोस्तों, ये भी चार नंबर का क्वेश्चन था। ट्वेंटी एट है दोस्तों, ये भी चार नंबर का था।
फिर ट्वेंटी नाइन, इसमें चार पॉइंट्स है, चारों को समझाना था आपको, चार नंबर मिलते इसमें भी। फिर क्वेश्चन थर्टी दोस्तों, ये भी चार नंबर का था। तो ये थे आपके चार चार नंबर के जो क्वेश्चन थे। अब आ रहा है दोस्तों छः छः नंबर के जो क्वेश्चन है, जैसे थर्टी वन का ए बी सी इतने पॉइंट्स यहाँ पे लिखे गए हैं अच्छी तरीके से, इस तरीके से आपको करना था। और इसमें चॉइस भी थी तो उसके भी यहाँ पे पॉइंट्स अच्छे से लिखे गए हैं। वर्ड लिमिट को आपको फॉलो करना है, छः नंबर के लिए जो वर्ड लिमिट है, चार के लिए, तीन के लिए अलग अलग। ठीक है दोस्तों, तो आपको वर्ड लिमिट को फॉलो करते हुए जो है आंसर लिखना है। ठीक है, फिर थर्टी टू था, ये भी छः नंबर का, इसमें चॉइस दे रखी थी, ये आप अच्छे से देख लीजिए। फिर थर्टी थ्री है दोस्तों, फिर थर्टी फोर है आपका ये क्वेश्चन। ठीक है, इसमें आप छः छः नंबर का ये क्वेश्चन थे सारे, थर्टी फोर आपका ये जो लास्ट क्वेश्चन था। तो आपने अच्छी तरीके से अपना आंसर देख लिया। थर्ड कॉलम को ज़रूर ध्यान से देखिएगा, उसमें लिखा हुआ है किस तरीके से आपको मार्क्स मिलने वाले हैं। ठीक है, किस तरीके से आपका मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन है, तभी जो आपको अच्छे तरीके से नंबर मिल सकते हैं। तो ये आपका Sample paper में Marking Scheme मैंने आपको दोनों दिखा दी है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपने अच्छी तरीके से देख लिया होगा पेपर, आंसर की भी देख ली होगी, इसकी प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, तभी जो आपको पेपर जो है अच्छी तरीके से जाने वाला है। ठीक है, इसी तरीके का आपका दोस्तों पैटर्न बोर्ड और प्री Board exam में होने वाला है, तो इसकी प्रैक्टिस करिए। आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी और सब्जेक्ट के Sample paper और आंसर की के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you again and thanks for watching.